Welcome to Study Channel, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर। दो इंपॉर्टेंट अपडेट हैं इस वीडियो में। पहले बात करेंगे TRE 3 परीक्षा को लेकर। तो आपको पता है दोस्तों कि TRE 3 पर पटना हाई कोर्ट ने स्टे लगा दिया है, एग्ज़ाम नहीं हो सकता जब तक स्टे नहीं हटता है। और स्टे लगा है इस वजह से क्योंकि पटना हाई कोर्ट ने कहा है कि अतिथि शिक्षक यानी गेस्ट टीचर को भी प्रति वर्ष के सेवा के आधार पर इन्हें पाँच नंबर दिया जाए और मैक्सिमम 25 नंबर तक इन्हें दिया जाएगा पाँच साल की सेवा पर। चूँकि कॉन्ट्रैक्ट टीचर को ये भारांक मिल रहा था, गेस्ट टीचर को नहीं मिल रहा था, पटना हाई कोर्ट ने कहा गेस्ट टीचर को भी ये भारांक मिलना चाहिए। पटना हाई कोर्ट का ये ऑर्डर आप देख सकते हैं। तो इस संबंध में दोस्तों बड़ी अपडेट ये निकल कर आ रही है कि निदेशक जो हैं माध्यमिक शिक्षा विभाग के कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव जी, इन्होंने बिहार लोक सेवा आयोग के सचिव को पत्र लिखकर कहा है कि पटना हाई कोर्ट के आदेश का पालन किया जाए और जो गेस्ट टीचर हैं उनको भी प्रति वर्ष के सेवा के आधार पर पाँच अंक दिया जाए, मैक्सिमम 25 मार्क्स तक प्रोवाइड कराया जाए। तो माननीय उच्च न्यायालय द्वारा जो आदेश है उसे शिक्षा विभाग ने मान लिया है और बीपीएससी को निर्देशित किया गया है कि इन्हें ये भारांक दिया जाए। तो अब जो स्टे था वो समाप्त हो जाएगा क्योंकि शिक्षा विभाग हाई कोर्ट के फैसले को मान रही है, उसे वो आगे चैलेंज नहीं करने वाले हैं। निर्देशित कर दिया गया है बीपीएससी को कि आप इन्हें भारांक दीजिए। पटना हाई कोर्ट के आदेश पर अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग की सहमति प्राप्त है। तो TRE 3 का जो विज्ञापन संख्या है बाईस ऑब्लिक चौबीस, इसमें प्रत्येक वर्ष की सेवा के आधार पर पाँच अंक का अधिभार दिया जाएगा, इस पर कार्रवाई की जाए। तो अब देखना होगा कितना जल्दी ये कार्रवाई पूरी हो जाती है। अब बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा TRE 3 के एग्ज़ाम में, क्योंकि सरकार ने पटना हाई कोर्ट के आदेश का सीधे सीधे पालन कर लिया है, आगे वो चैलेंज नहीं कर रहे हैं। यदि आगे चैलेंज होता तो ये मामला काफ़ी लंबा जा सकता था। दस ग्यारह बारह जून में तो ऐसे भी परीक्षा नहीं होनी थी, मैंने आपको पहले ही अपडेट कर दिया था। बीस इक्कीस वाली जो खबर थी उस पर भी एग्ज़ाम होने के चांसेस काफ़ी कम हैं, लेकिन जुलाई में आप बिल्कुल मानकर चलिए कि आपका एग्ज़ाम करा लिया जाएगा। जून एंड नहीं तो जुलाई बिल्कुल आप मानकर अपनी तैयारी करते रहिए, क्योंकि सरकार ने आदेश मान लिया है पटना हाईकोर्ट का, तो बहुत ज़्यादा समय अब इसमें नहीं लगने वाला है। अगली अपडेट निकल कर आ रही है BPSC TRE 1 और TRE 2 से संबंधित। दे सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर दरभंगा से एक पत्र जारी हुआ है जिला शिक्षा पदाधिकारी के माध्यम से, और TRE 1 TRE 2 में जो ज्वाइन छात्र हैं इन पर बहुत बड़ी कार्रवाई हुई है। आज की डेट है 31 मई 2024 का। देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर छब्बीस ऑब्लिक दो और सत्ताईस ऑब्लिक दो हज़ार तेईस विज्ञापन संख्या यानी TRE 1 और TRE 2 की बात हो रही है। इन दोनों भर्तियों में जो भी अदर स्टेट की फीमेल हैं जिनका नंबर सीटेट में 90 से कम है उनको बाहर किया जा रहा है। इस संबंध में भी पटना हाई कोर्ट का ऑर्डर है और सरकार ने इसे सीधे सीधे लागू कर दिया है। हालांकि अभी अड़तीसों जिलों से इस प्रकार के पत्र देखने को मिलेंगे। दरभंगा से एक बहुत बड़ी लिस्ट जारी हुई है, देख सकते हैं, और टोटल यहाँ पर बयालीस महिलाओं का नाम है जिनका मार्क देखिए कहीं पर 88, 83, 88, 82, 87, 88, 86 यानी कि 90 से कम है, इन्हें बाहर किया जा रहा है। आरक्षण सिर्फ बिहार के मूल निवासी को दिया जाएगा, ये बिल्कुल क्लियर हो गया है। सीटेट में 60% अंक होना चाहिए, अदर स्टेट के मेल हों या फीमेल हों। तो बहुत ही जल्द जो जिले बचे हैं वहां से भी ये नोटिस आ जाएगी और अदर स्टेट की फीमेल जिनका 90 से कम होगा वो बाहर हो जाएंगी। मेल का तो 90 या 90 से ऊपर होगा ही, क्योंकि इसमें कोई डाउट नहीं था। तो ये रही आज की वीडियो में दो इंपॉर्टेंट अपडेट। वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.